Hi everyone, welcome back to Healthy Hamesha. मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बहुत ही ज़बरदस्त आयुर्वेदिक डाइट प्लान के बारे में। ये डाइट प्लान जो आज मैं आपको बताने वाला हूं ये आपकी बॉडी से एक्सेस फैट को कम करने में आपकी बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। और इस डाइट प्लान में मैं आपको कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल चीज़ें नहीं बताने वाला हूं, बल्कि ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जो कि आप बहुत ही आसानी से अपने इस रूटीन में, अपने डेली लाइफ में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। तो अगर आप अपनी कैलोरीज का हिसाब रखते रखते थक चुके हैं, अगर आप एक्सरसाइज करते करते घंटों घंटों वॉक करते करते थक चुके हैं लेकिन वज़न नहीं घट रहा है, या अगर आप ये सोच सोच के परेशान हैं कि आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, तो आज की ये वीडियो आप ही के लिए है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस ज़बरदस्त आयुर्वेदिक डाइट प्लान के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, आयुर्वेद सिर्फ एक सिस्टम ऑफ मेडिसिन नहीं है, बल्कि एक वे ऑफ लाइफ है जिसमें आपको बताया जाता है कि आप अपनी ज़िंदगी किस तरीके से गुजारें जिससे वो हेल्दी बन सके। और इसीलिए आयुर्वेद में हमेशा जोर दिया जाता है कि आप अपने दिन की शुरुआत सुबह सवेरे उठने से करें, क्योंकि अगर आप दिन में देर तक सोते हैं, सुबह सवेरे नहीं उठते हैं, तो उसकी वजह से आपकी बॉडी का मेटाबॉलिज्म जो है वो सुस्त हो जाता है, इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि अपने दिन की शुरुआत सुबह सवेरे उठने से करनी है। और सुबह सवेरे उठने के बाद सबसे पहला काम जो आपको करना है वो है कॉपर वाटर लेना। रात को सोते समय आप क्या करें, एक गिलास पानी ले लीजिए और इस एक गिलास पानी को आप एक तांबे के बर्तन में, कॉपर के बर्तन में भर के रख दीजिए ढक के। और सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो कुछ भी करने से पहले, इवन टूथब्रश करने से भी पहले आपको ये कॉपर वाटर जो है वो पी लेना है। कॉपर वाटर पीने से आपकी एक तो इम्यूनिटी बढ़ती है, आपकी रोगों से लड़ने की शक्ति बढ़ती है, और दूसरी चीज़ ये कि कॉपर वाटर बॉडी के अंदर जो मौजूद एक्सेस फैट होता है उसको ब्रेक डाउन करने में भी हेल्प करता है, जिसकी वजह से आपका वेट लॉस होता है। ये पानी पीने के बाद आपको आधा घंटे का गैप करना है और इस आधा घंटे के दौरान आप फ्रेश हो सकते हैं, योगा कर सकते हैं, प्राणायाम कर सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, ब्रिस्क वॉक कर सकते हैं, रस्सा कूद सकते हैं, या जो भी एक्सरसाइज या जो भी चीज़ आपको पसंद है फिजिकल एक्टिविटी के लिए, वो आप इस आधा घंटे के दौरान ज़रूर कीजिए। दोस्तों, ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि सुबह सुबह जब आप कोई फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, कोई एक्सरसाइज करते हैं, तो उससे डिसाइड होता है कि पूरा दिन आपकी बॉडी का जो मेटाबॉलिक सिस्टम है वो किस तरीके से काम करेगा, किस टोन में रहेगा और आपकी बॉडी में कितनी एनर्जी रहेगी। एक्सरसाइज करने के बाद आप 15 से 20 मिनट का गैप करिए और इस 15 से 20 मिनट के बाद आप अपना नाश्ता कीजिए। अब नाश्ते में आपको कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बिल्कुल भी नहीं खानी है, जैसे कि पराठा आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है, ऑमलेट या हाफ फ्राई एग आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है। इसके अलावा आपको मिल्क या मिल्क से बनी हुई कोई भी चीज़ बिल्कुल नहीं खानी है, चीज़ आपको बिल्कुल नहीं खाना है, बटर आपको बिल्कुल नहीं खाना है, या फिर कोई भी फ्राइड चीज़ आपको बिल्कुल भी नाश्ते में नहीं खानी है।
इन चीज़ों के अलावा आप कुछ एक ऐसी हेल्दी चीज़ें हैं जो कि अपने नाश्ते में शामिल कर सकते हैं, जो कि आपको वेट लॉस करने में मदद करेंगी। जैसे कि आप अपने नाश्ते में पोहा ले सकते हैं, जैसे कि आप स्प्राउट्स ले सकते हैं अपने नाश्ते में, जैसे कि आप बेसन का चीला ले सकते हैं, एग वाइट ले सकते हैं, नमकीन ओट्स ले सकते हैं, नमकीन दलिया ले सकते हैं, या फिर आप डोसा वगैरह बना के खा सकते हैं। इडली भी एक अच्छा ऑप्शन है जो कि आप अपने नाश्ते में ले सकते हैं। नाश्ते में आपको कोशिश करनी है कि स्प्राउट्स को एक छोटे पोर्शन में आप ज़रूर रोज़ाना शामिल करें, क्योंकि स्प्राउट्स के अंदर बहुत सारे विटामिन्स, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, बहुत सारा फाइबर भी होता है और स्प्राउट्स वेट लॉस करने के लिए एक बहुत ही मैजिकल डाइट होती है। नाश्ता करने के बाद से लेकर दोपहर का खाना खाने तक का जो टाइम है, इस दौरान आपको कुछ भी चीज़ खानी नहीं है, बल्कि इस दौरान आपको क्या करना है, आपको दो से तीन गिलास गुनगुना या गर्म पानी पीना है और इसके अलावा आपको एक आयुर्वेदिक वेट लॉस ड्रिंक इस दौरान ज़रूर पीनी है। दोस्तों, आयुर्वेद में मानते हैं कि आपकी बॉडी के अंदर जो वेट गेन होता है उसका एक बहुत बड़ा कारण होता है आपका कफ दोष का इम्बैलेंस हो जाना, यानी कफ दोष का बढ़ जाना। आयुर्वेदिक वेट लॉस ड्रिंक्स आपकी बॉडी में इस बढ़े हुए कफ दोष को बैलेंस करने का काम करती हैं और इससे आपको वेट लॉस होता है। मैंने अपने चैनल पर बहुत सारी रेसिपीज़ आप लोगों को ऑलरेडी बता रखी हैं वेट लॉस करने के लिए, तो आप चाहें तो इनमें से कोई सी भी अच्छी आयुर्वेदिक वेट लॉस ड्रिंक की रेसिपी ले सकते हैं और उसको बनाकर उसको पीना, इस्तेमाल करना शुरू कर सकते हैं। इन वीडियोस के जितने भी लिंक्स हैं वो मैं आपके कन्वीनियंस के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप इनमें से कोई सी भी एक वेट लॉस ड्रिंक ट्राई कर सकते हैं। वैसे अगर आपके पास टाइम इतना ज़्यादा नहीं है या फिर आप इस तरह की ड्रिंक्स को बनाने में इंटरेस्टेड नहीं हैं, तो बहुत सारी कंपनीज आजकल readymade ayurvedic weight loss juices और ड्रिंक्स को भी बना रही हैं, तो आप चाहें तो उनको भी ट्राई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कोई readymade ayurvedic weight loss drink लेते हैं या जूस लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि पहले आप ये मेक श्योर कर लें कि जो भी चीज़ आप ले रहे हैं, जो भी जूस या ड्रिंक आप ले रहे हैं, वो रिलायबल है या नहीं है, इफ़ेक्टिव है या नहीं है, और जो कंपनी उसको बना रही है क्या वो कंपनी रिलायबल है या नहीं है। अब आप कहेंगे कि ऐसा कौन सा सप्लीमेंट है जो कि इन सभी क्राइटेरिया के ऊपर खरा उतरता है, तो मैं आपकी इस शंका को दूर किए देता हूं। आज मैं आपको एक ऐसा सप्लीमेंट रिकमेंड कर रहा हूं जो कि इन सभी चीज़ों के ऊपर खरा उतरता है और आपको सस्टेनेबल वे में वेट लॉस कराने का काम करता है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Kapiva Get Slim Juice के बारे में। Kapiva Get Slim Juice एक ऐसा पोटेंट आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है जो कि आपको लॉन्ग लास्टिंग रिजल्ट देता है और हेल्दी वे में आपका वजन घटाने का काम करता है। इसके अंदर 12 ऐसी आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां दी गई हैं जो कि आपके मेटाबॉलिज्म को एनहांस करती हैं, जो कि आपके हंगर पैंग्स को कम करती हैं और आपकी बॉडी के अंदर फैट के एक्यूमुलेशन को रोकती हैं। इसके अंदर दारू हरिद्रा, आंवला, कुटकी और गोक्षुर जैसी कुछ पोटेंट आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो कि आपकी बॉडी के अंदर वेट लॉस करने के लिए और आपके मेटाबॉलिज्म को एनहांस करने के लिए क्लिनिकली और साइंटिफिकली प्रूवन है। तो अगर आप किसी अच्छे वेट लॉस सप्लीमेंट की तलाश में हैं जो कि आपको नेचुरल तरीके से वेट लॉस करा सके, तो ये कपीवा का गेट स्लिम जूस आपके लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसको रोज़ाना दिन में दो टाइम आपको खाना खाने से एक घंटा पहले लेना होता है। इसको लेने के लिए सबसे पहले आप इसकी बॉटल को अच्छी तरह से शेक कर लें। शेक करने के बाद इसमें से थर्टी एम एल ये जूस लीजिए और एक गिलास पानी के अंदर इसको मिला के आप पी लीजिए। इसके साथ सिर्फ एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है और वो ये कि दिन भर आप अच्छी खासी क्वांटिटी में पानी को पीते रहें ताकि आपको कोई डाइजेस्टिव इश्यूज ना हो। अगर इस प्रोडक्ट को लेके आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कपीवा की वेबसाइट से फ्री डॉक्टर कंसल्टेशन भी हासिल कर सकते हैं और मेक श्योर कर सकते हैं कि आप इसको सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं या फिर इसको परचेज करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे। वहाँ से क्लिक करके आप Kapiva Get Slim Juice को परचेज कर सकते हैं और इसके बारे में और ज़्यादा जान भी सकते हैं। और हाँ, अगर आप हमारा कूपन कोड जो कि इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो रहा है इसे यूज़ करेंगे कपीवा की वेबसाइट के ऊपर तो आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो इस डिस्काउंट का फ़ायदा भी आप उठा सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेदिक वेट लॉस ड्रिंक को लेने के बाद आपको एक घंटे तक कुछ भी और चीज़ खाने पीने नहीं चाहिए और इस ड्रिंक को अपनी बॉडी में एब्जॉर्ब होने का और काम शुरू करने का मौका देना चाहिए। ड्रिंक पीने के बाद अब टाइम आता है आपके लंच का। तो लंच के अंदर आपको एक सीजनल वेजिटेबल लेनी है, एक सीजनल सब्जी लेनी है। इस सब्जी के अंदर मेक श्योर करें कि ज़्यादा घी, तेल, चिकनाई वगैरह ना हो, ज़्यादा तड़का वगैरह इसमें लगा हुआ ना हो। इस सीजनल वेजिटेबल के साथ आप दो से तीन मल्टीग्रेन रोटी ले सकते हैं। इस रोटी के ऊपर आपको घी वगैरह बिल्कुल भी नहीं लगाना है। और इसके अलावा तीसरी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लंच में वो है सलाद। दोस्तों, आपकी सलाद और खाने का जो रेशियो होना चाहिए वो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, यानी जितनी क्वांटिटी में आप सब्जी और रोटी खा रहे हैं उतनी ही क्वांटिटी में आपको सलाद खानी है, या अगर हो सके तो उससे भी ज़्यादा खानी है। सलाद को ज़्यादा खाने से क्या होगा कि आपकी बॉडी के अंदर जो कैलोरीज का इंटेक है वो बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा, आपका पेट आसानी से भर जाएगा और आप ज़्यादा देर तक फुलर फील करेंगे क्योंकि इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। लंच करने के दो से तीन घंटे के बाद टाइम आता है आपके इवनिंग स्नैक का। इवनिंग स्नैक में आपको बिस्किट्स या नमकीन वगैरह नहीं लेनी है, बल्कि आपको लेने हैं दो अखरोट की गिरी, सात बादाम और दो से तीन ड्राइड फिग्स यानी अंजीर। इन सभी चीज़ों को आप सुबह सुबह जब उठे थे तो एक कटोरी पानी के अंदर भिगो के रख दीजिए और शाम के नंबर में आप इन बादामों का छिलका उतार लीजिए और अखरोट और ये जो फिग्स आपने लिए हैं इन सभी चीज़ों को आप चबा चबा के अच्छी तरीके से खा लीजिए। इसके साथ आप चाहें तो एक कप ग्रीन टी ले सकते हैं या फिर ब्लैक कॉफ़ी या ब्लैक टी भी आप इसके साथ में ले सकते हैं। इवनिंग स्नैक के बाद बारी आती है डिनर की। दोस्तों, डिनर आपको दिन ढलने के बाद जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी कर लेना है। डिनर के अंदर आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको कोई भी अनाज इसमें शामिल नहीं करना है, यानी ना तो इसमें आपको रोटी लेनी है और ना ही इसमें आपको चावल लेने हैं।
इसकी जगह आपको क्या करना है, आपको या तो कोई अच्छी सीजनल वेजिटेबल बनाकर उसको ऐसे ही खा लेना है, या फिर आप कोई वेजिटेबल सूप ले सकते हैं, या फिर अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप चिकन सूप भी ले सकते हैं। डिनर करने के बाद 15 से 20 मिनट तक आप थोड़ा सा रेस्ट कीजिए और उसके बाद आप थोड़ा सा वॉक ज़रूर करा करें। दोस्तों, डिनर करने के बाद जो लोग वॉक करते हैं उनके अंदर वेट गेन होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं। ये साइंटिफिकली प्रूवन एक फैक्ट है। इसके बाद रात को 9 या 10 बजे तक मैक्सिमम आपको सो जाना है। दोस्तों, रात को जल्दी सोना भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया था कि आपको सुबह सवेरे उठने की आदत डालनी है, तो अगर आप रात को जल्दी नहीं सोएंगे तो आप सुबह सवेरे भी नहीं उठ पाएंगे, या अगर उठ भी जाते हैं तो आपकी नींद पूरी नहीं होगी और नींद पूरी ना होने से आपकी बॉडी के अंदर मेटाबॉलिज्म सुस्त हो जाता है और फैट गेन होने लगता है। रात को सोने से जस्ट पहले आपको एक लास्ट काम और करना है और वो है त्रिफला पाउडर का इस्तेमाल करना। रात को सोने से पहले अगर आप एक चम्मच त्रिफला पाउडर एक ग्लास गुनगुने पानी से फांक लेते हैं तो उसकी वजह से भी आपको वेट लॉस करने में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी और आपका डाइजेशन भी अच्छा रहेगा, आपके पेट में कॉन्स्टिपेशन और गैस भी नहीं बनेगी और आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी भी आपको दिन भर महसूस होगी। दोस्तों, इस डाइट प्लान में आपको मिल्क या मिल्क से बने दूसरे प्रोडक्ट्स जैसे कि दही है या फिर घी है या बटर है या मलाई है, ये बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करनी है। इस डाइट प्लान को आपको रिलीजियसली फॉलो करना है तीन से लेकर छः हफ्ते तक और I am two hundred percent sure कि अगर आप तीन से लेकर छः हफ्ते तक इस डाइट प्लान को फॉलो कर लेंगे तो चाहे आपकी बॉडी में कितना ही ज़्यादा फैट है, चाहे आप सब कुछ कर करके थक चुके हैं लेकिन वो कम नहीं होता है, लेकिन इस छः हफ्ते के दौरान आपको इस डाइट प्लान को फॉलो करने से हंड्रेड परसेंट बल्कि मैं कहूँगा two hundred percent visible changes ज़रूर दिखाई देने शुरू हो जाएंगे। एक बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव चीज़ जो इस डाइट प्लान के साथ आपको देखने को मिलेगी वो ये कि इसमें ना तो आपको भूखा रहना पड़ेगा, ना ही इसमें आपको कमज़ोरी आएगी बॉडी में और ना ही इसमें आपको कोई रिबाउंड वेट गेन होगा, जो कि गलत तरीके से डाइटिंग करने में अक्सर देखने को मिलता है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इससे आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर भी कीजिए। आप चाहें तो मेरे साथ इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम आईडी इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर शो हो रहा है। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.